Hello everyone, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करने वाले हैं जो इस समय पर हर एक स्टूडेंट के माइंड में है। वो क्या है कि Exam Preparation हम कम समय में कैसे करें, कैसे तैयारी करें कि हमारे ज़्यादा मार्क्स आ जाएं, क्योंकि समय बहुत लिमिटेड है लेकिन तैयारी सारी करनी है, अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, तो कैसे तैयारी करें। इस समय पर हर एक स्टेट में class 11 12 के एग्जाम्स हो रहे हैं, इवन 12 के कम हो रहे हैं, 11 के ज़्यादा हो रहे हैं, राइट। लाइक अलग अलग subject अलग अलग डेट पर है। लेकिन अब गाइज मैं सबका तो सॉल्व नहीं कर सकती, लेकिन मैं एक ऐसी Strategy पर बात करने वाली हूँ क्योंकि आपको पता है आपकी सारी की सारी तैयारी जो है वो Strategy पर डिपेंड करते हैं। कहते हैं ना कि लास्ट मोमेंट की जो Strategy होती है वो जीत या हार डिसाइड करती है। तो इस समय का, इस समय पर भी मेन जो फोकस है वो किस पर होना चाहिए, आपकी Strategy पर। तो आप जो Strategy बनाओगे गाइस उस पर डिसाइड करता है कि आपके मार्क्स अच्छे आएंगे या बुरे। आपने पूरे साल भर क्या प्रिपरेशन करी है वो मैं नहीं जानती, लेकिन एंड टाइम पे आप किस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हो कि आप अच्छे मार्क्स स्कोर करो, वो Strategy मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखना और समझना, ठीक है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो तो Strategy जो होती है, रणनीति जिसे हम कहते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे Exam Preparation में। आप सबका अलग-अलग कोर्स है, अलग-अलग क्लास का है, राइट। अब सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि आपके जो भी subject हैं, पर्टिकुलर हर एक subject की आपको Strategy बनानी है, जो कि बहुत simple है, आप आराम से सीख सकते हो, जो आपको मार्क्स अच्छे स्कोर कराएगी। तो सबसे पहले लाइक आपका अकाउंट subject हो सकता है, इंग्लिश हो सकता है, बिजनेस, Economics और उनके कोर्सेज काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। अभी स्टूडेंट्स के माइंड में सबसे ज़्यादा यही चीज़ है कि कोर्स बहुत ज़्यादा है और समय कम दिया गया है हमें, तो अब कम समय में कैसे उसको करना है वो बात करते हैं। तो लेट सपोज करो कि मैं अगर Accounts का आपको बताऊं गाइस, Accounts में class 11 की अगर मैं बात करूं, लाइक 6 चैप्टर आ रहे हैं या 7 चैप्टर आ रहे हैं, क्योंकि 50-50 मार्क्स का आपका डिवाइड हो चुका था, 50% कोर्स 50% कोर्स, राइट। तो इस समय पर आपका 50% कोर्स आ रहा है, तो लाइक 6 चैप्टर अगर आपके कोई भी आ रहे हैं, आप सबसे पहले उन चैप्टर्स को लिख लो कि वो चैप्टर कौन से हैं, उनके नाम क्या हैं और उसमें आपको कितने दिन की छुट्टी मिली है, यानी कि आपके पास कितना डे है। तो अगर आपके लेट सपोज करो मैं कम टाइम लेती हूँ कि हमें सिर्फ 2 डेज की छुट्टी मिली, 2 दिन की छुट्टी मिली, हमें ज़्यादा नहीं मिली, ठीक है। आपको हर एक अपने पेपर के बारे में पता होगा। सबसे पहले subject लिखा, उसमें कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं, सबसे पहली चीज़ वो लिखना। अब आ जाओ डे कि मुझे कितने दिन की छुट्टी मिली है। अब उस दिन में 24 घंटे होते हैं, 24 घंटे में आप कितने घंटे पढ़ना चाहते हो। मैं कहती हूँ चलो आप कहते हो कि हमें खाना पीना सब कुछ करना है भाई, थोड़ी देर हम अपने माइंड को भी रिलैक्स करेंगे इंस्टा पे आके, ओके फाइन। कितने घंटे पढ़ना चाहते हो, 12 घंटे मान लो, ठीक है, आप 12 घंटे पढ़ना चाहते हो तो 12 प्लस 12 कितने हो गए गाइस आपके हाथ में है 24 घंटे जो आपको सीरियसली अपनी पढ़ाई को देने हैं। इसमें कोई भी बहाना या कुछ नहीं होना चाहिए, 24 घंटे मिनिमम देने हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा भी दे सकते हो श्रद्धा अनुसार, लेकिन इतना तो देना ही है। अब 24 घंटे हैं गाइस, अब आपको यहाँ पे टाइम अलॉट करना है अपने चैप्टर का, लेकिन उसमें अब आपको डेज के साथ यहाँ पे लिख लो वेटेज भी। अगर लेट करो आपका Accounts का जो financial statement with adjustment chapter है class 11 का, ठीक है, वो वेटेज रखता है, तो आपको यहाँ पे वेटेज पता होनी जरूरी है। तो वेटेज है लेट सपोज इसकी 12 मार्क्स की, इधर ही अगर आप लिख लो बिल ऑफ एक्सचेंज आपका है लेट सपोज 6 मार्क्स का, ठीक है, तो आपको वेटेज लिख लेनी है। अब सबसे जो ज्यादा वेटेज वाला चैप्टर है उसे पहले उठा लो, ठीक है, क्योंकि वो नहीं हमारे हाथ से छूटना चाहिए। और आपके पास 24 घंटे हैं, 24 घंटे में से आप 6 घंटे दो इस चैप्टर को, ठीक है, आपके पूरे 24 घंटे अलॉट होने चाहिए हर एक एक चैप्टर को। इनमें से बिल ऑफ एक्सचेंज जैसे 6 मार्क्स का छोटा सा चैप्टर है, मैं कहती हूँ ये सिर्फ 2 घंटे के अंदर हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा जैसे आपका दूसरा चैप्टर है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, ठीक है, तो मैं कहती हूँ ये 2 घंटे से बड़ा चैप्टर है ही नहीं रिवीजन के लिए। तो आपको इस तरीके से करके गाइस, अगर आपके ये 24 घंटे बनते हैं, 22 घंटे बनते हैं, 20 घंटे बनते हैं, वाह, अगर ये टोटल 20 घंटे बनते हैं तो 4 घंटे रिवीजन के हो गए, 22 घंटे बनते हैं तो 2 घंटे रिवीजन के हो गए, और अगर मैं कहती हूँ 24 घंटे बनते हैं तो 1 घंटा आपको एक्स्ट्रा अपने टाइम में देना है रिवीजन के लिए, ठीक है, रिवीजन करना नहीं भूलना है। इस तरीके से आपको टाइम अलॉट करना है। अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पर बात करती हूँ कि अगर आपको नहीं पता चल रहा कि मुझे इस चैप्टर को कितना समय देना है, तो प्लीज़ इस वीडियो में कमेंट के थ्रू बता दो कि कौन से चैप्टर को हम कितना टाइम दें, या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी आपको पता है Tabitamassey है, उस पर मुझे मैसेज करके पूछ लो कि मैम ये वाला चैप्टर है, इसको हमें कितने समय में रिवाइज कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूंगी कि ये वाला चैप्टर है, चाहे वो Economics से रिलेटेड है, बिजनेस से है, या फिर आपके Accounts से है, ये आप कितने घंटे में कंप्लीट कर सकते हो। क्योंकि मैं भी यहाँ प्रिपेयर कराती हूँ तो उतने घंटे से ज़्यादा मैं नहीं देती उसको, ना ही कहती हूँ कि करो इससे ज़्यादा, क्योंकि वो उतनी वेटेज रखता है तो उसे उतना ही समय देना है। अगर हम एक चैप्टर है बिल ऑफ एक्सचेंज 2 घंटे का की जगह हम इसे 6 घंटा दे देंगे तो बाकी सारे चैप्टर कब करेंगे। तो यहाँ पर मेन बात है आपकी Strategy. ऐसे ही जैसे आप Accounts की बनाओगे, बिजनेस की बनाओ, Economics की बनाओ, इंग्लिश की बनाओ, जो भी आपके सब्जेक्ट्स है उनकी बनाओ, और इस तरीके से आप देखोगे एक तो आपका माइंड रिलैक्स रहेगा, कोई टेंशन नहीं रहेगी, आपको पता है मुझे कितना समय देना है, लेकिन उस समय में सीरियसली पढ़ाई करनी है, वीडियोस के थ्रू करनी है, नोट्स के थ्रू करनी है, बुक को रख के सीरियसली पढ़ाई करो, उतने समय में उतना ध्यान उस subject को दो, उस टॉपिक को दो और उसे सीखो।
ऊपरी तौर पे मत पढ़ना गाइस इस समय पर, क्योंकि फिर पेपर में जो क्वेश्चन आएगा वो नहीं अटेम्प्ट कर पाओगे। डीपली पढ़ो उस चीज़ को, समय दो। इसलिए मैं कह रही हूँ समय अलॉट करना बहुत ज़रूरी है और सही तरीके से। जो ज़्यादा वेटेज के हैं उनको ज़्यादा समय देकर जल्दी ख़त्म करो, जो कम वेटेज के हैं उन्हें कम समय देकर ख़त्म करो। तो इस तरीके से गाइज आपकी जो Strategy होती है वो लास्ट मोमेंट पर जो बनती है वो आपके जीत और हार को डिसाइड करती है। तो आपको इस समय पर इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करनी है ताकि आप अपने कोर्स को कंप्लीट भी कर पाओ, साथ के साथ रिवाइज भी कर पाओ। आई होप गाइज आपको ये आ, मेरी वीडियो हेल्पफुल लगेगी। और इसके अलावा अगर आप कोई भी क्वेरी है गाइज आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो और यहाँ पर कमेंट के थ्रू वीडियो पर आप अपने चैप्टर का नाम भी बता सकते हो। Thank you.